दोस्तों हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तभ्याम। दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको पूज्य गुरुजी पंडित Pradeep mishra ji के द्वारा बताया गया काफ़ी अचूक और रामबाण नया उपाय आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों पूज्य गुरुजी के अनुसार केवल एक ही शनिवार करना है, करोड़ों में खेलोगे, यकीन नहीं है तो प्रैक्टिकल करके देख लो। दोस्तों पूज्य गुरुजी ने बताया कि जब भी भाग्य और किस्मत दोनों साथ ना दे तो केवल शनिवार के दिन कर लेना ये अचूक और रामबाण उपाय है, आपका भाग्य और किस्मत दोनों साथ देने लगेंगे। दोस्तों उपाय को आगे जानने से पहले आप सभी से हाथ जोड़कर विनती है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप महादेव को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखते हैं, जिससे कि भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी दोस्तों पूरा कर दें। दोस्तों देखिए, धन पाने के लिए व्यक्ति मेहनत करने के साथ साथ कई तरह के प्रयास भी करता है, फिर भी कभी-कभी उसकी सारी कोशिशें नाकाम होती नजर आती हैं। ऐसी स्थिति के लिए ज्योतिष शास्त्र और पूज्य गुरुजी ने कुछ अचूक टोटके बताए हैं जो धन दौलत दिलाते हैं। दोस्तों काली मिर्च भी उन्हीं में से एक है। यदि काली मिर्च के ये टोटके शनिवार के दिन किए जाएं तो बहुत धन लाभ कराते हैं। दोस्तों काली मिर्च को हम सब लोग मसाले के रूप में तो जानते ही हैं। यह खाने में स्वाद बढ़ाने का काम करता है, यह खाने में स्वाद बढ़ाने के काम में आती है। इसके अलावा काली मिर्च का आयुर्वेद में भी उल्लेख पाया गया है। दोस्तों यह कई प्रकार की सेहत संबंधी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में उपयोगी होती है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में इसके कुछ अचूक उपाय भी बताए गए हैं जो कुछ इस प्रकार हैं। दोस्तों अगर आप घर की आर्थिक स्थिति को ठीक करना चाहते हैं तो आप शनिवार के दिन थोड़ी सी काली मिर्च को एक दिए में रखकर उसे कपूर की मदद से जला दें और उसे अपने घर के किसी कोने में रख दें। इस उपाय से आपके घर में धन की कभी कमी नहीं होगी। काली मिर्च का ये उपाय आपके घर को बुरी नज़र से भी बचाता है। पूज्य गुरु जी के अनुसार यदि आप मालामाल होना चाहते हैं तो काली मिर्च के पांच दाने लें और उन्हें अपने सर के ऊपर से सात बार वार लें। इसके बाद किसी चौड़ाए या फिर किसी सुनसान स्थान पर खड़े होकर चारों दिशाओं में एक एक दाना फेंक दें। इसके बाद दोस्तों पांचवें दाने को आसमान की ओर फेंक कर अपने घर चले आएं और पीछे मुड़कर ना देखें। माना जाता है कि इस उपाय से अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं। साथ ही काली मिर्च के सात या आठ दानों को लेकर उसे घर के किसी अंधेरे वाले स्थान में रखकर जला दें। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। इसके अलावा आप यह भी कर सकते हैं कि पाँच ग्राम हींग और पाँच ग्राम कपूर के साथ पाँच काली मिर्च को मिलाकर उसका मिश्रण बना लें। फिर दोस्तों इसकी राई के बराबर गोलियां बना लें। जितनी भी गोलियां बनी हो उसको दो भागों में बराबर बांट लें और फिर इसे सुबह और शाम को जला दें। दोस्तों, यह प्रयोग आप तीन दिन तक लगातार करेंगे तो घर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाएगी। इस उपाय से यदि किसी की बुरी नज़र के कारण आर्थिक स्थिति प्रभावित हो रही है तो वह दोष भी दूर हो जाएगा। साथ ही अगर आपका भाग्य और किस्मत दोनों साथ न दें तो दोस्तों आपको शनिवार के दिन कुछ रामबाण उपाय करने चाहिए। दोस्तों, इसके लिए आप काले कपड़े में काली मिर्च के ग्यारह दाने और ग्यारह रुपये एक एक के सिक्के बांधकर किसी गरीब को दान कर दें। काली मिर्च का ये टोटका शनि की ढैया से छुटकारा दिलाता है। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति पर शनि दोष है तो उससे छुटकारा पाने के लिए आप काली मिर्च का टोटका जरूर अपनाएं। यह उपाय बहुत ही उपयोगी साबित होगा। इसके लिए दोस्तों आप शनिवार के दिन एक सरसों के तेल के दीपक में पांच काली मिर्च के दाने रखकर आप किसी पीपल के पेड़ के नीचे जाकर जला दें और दोस्तों शनिदेव महाराज का ध्यान करें और तीन बार पीपल के पेड़ की परिक्रमा लगाकर अपने घर चले आएं। ऐसा करने से दोस्तों आपको शनि के दोषों से छुटकारा मिलेगा और शनिदेव महाराज की कृपा हमेशा आपके और आपके परिवार के ऊपर बनी रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको पूज्य गुरु जी के अनुसार बताए गए उपाय अच्छे लगे हों तो इन्हें फटाफट से लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तभ्यम जरूर लिखते हैं, जिससे कि आपकी जो भी मनोकामना उसे महादेव जल्दी से जल्दी दोस्तों पूरा कर दें।